नमस्कार दोस्तों। दोस्तों जब भी आप अपने घर का काम शुरू करते हो उससे पहले आपको अपने घर का प्लानिंग जो है वो करना बहुत ही ज़रूरी होता है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, इस तरह से आपको किसी आर्किटेक्चर या सिविल इंजीनियर के पास से अपने घर का प्लान बनवाना है। अपने घर का जब भी आप प्लान बनवाते हो उसके बाद क्या है कि वहाँ पे काम करने में आपको आसानी हो जाती है और आपका जो काम है वो सही तरीके का होता है। उसके बाद आपको क्या करना है, अपने घर का एलिवेशन बनवाना है। यहाँ पे देख सकते हैं आप, इस तरह का थ्री डी एलिवेशन आपको अपने घर का बनवाना है ताकि इसी हिसाब से आप अपने घर का जो एलिवेशन का जो डिज़ाइन है वो बनवा सकें। क्योंकि क्या है दोस्तों, जब आप अपने घर का काम शुरू करते हो, शुरू करने के बाद क्या होता है, उसमें बहुत सारे चेंजेस होते हैं। कहीं पे दीवार तोड़ना, विंडोज़ निकालना, बहुत सारे ऐसे चेंजेस होते हैं, दीवार को तोड़ना, बहुत सारे चेंजेस वहाँ पे आपको करने पड़ते हैं और वो जो चेंजेस है वो करने के लिए आपको आसानी से आपका खर्चा बढ़ जाता है। आपका ब्रेकर का खर्चा बढ़ गया, लेबर कॉस्ट बढ़ गया, उसके बाद वहाँ पे आपको जो एक्स्ट्रा वर्क करना है, क्या करना है, उसे सुधारना है, वहाँ पे आपका आसानी से खर्चा जो है वो बढ़ जाता है। इसलिए आपको ध्यान देना है, जब भी आप अपने घर का कोई भी काम करते हो उससे पहले आपको प्रॉपरली प्लानिंग करना बहुत ही ज़रूरी है। आपको आर्किटेक्चर या सिविल इंजीनियर के पास से अपने घर का प्लान बनवाना है और उसी हिसाब से आपको वहाँ पे काम शुरू कर देना है और वही फाइनल आपको काम करना है। बाद में क्या होता है, आप अपने हिसाब से वहाँ पे चेंजेस करते रहते हो। आर्किटेक्ट को पूछे बिना कुछ लोग क्या करते हैं, आर्किटेक्ट या सिविल इंजीनियर को पूछे बिना बहुत सारे चेंजेस वहाँ पे कर लेते हैं। उससे क्या है कि आपका जो घर का जो काम है वो पूरा बिगड़ जाता है, पूरा व्यू बिगड़ जाता है। बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं वो आपको आसानी से समझ में नहीं आती है दोस्तों। इसलिए हमें याद रखना है, जो भी आप काम करते हो वो आर्किटेक्चर या सिविल इंजीनियर के पास ही जाकर उनकी सलाह लेकर आपको वहाँ पे करना है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये मंदिर बनवाया हुआ था यहाँ पे, उस मंदिर को किस तरह से तोड़ा जा रहा है। वहाँ पे पीओपी लगवाया था, जहाँ पे हमें पत्थर लगवाना था वहाँ पे पीओपी लगवा दिया। तो इस तरह का गलती वहाँ पे हो जाता है। आपको क्या करना है, इंजीनियर की राय के बिना किसी भी प्रकार का काम आपको वहाँ पे नहीं करना है। यहाँ पे देखिएगा, यहाँ पे लिफ्ट था, लिफ्ट का जो दरवाज़ा है वो कितने साइज़ का होना चाहिए वो आपको पहले तय करना है। आर्किटेक्चर या सिविल इंजीनियर के पास से जो लिफ्ट वाला एजेंसी है उनके पास से आपको जानकारी लेना है। वहाँ पे आपको किस तरह से डोर का साइज़ रखना है, लिफ्ट का साइज़ क्या रखना है, ये सभी जो चीज़ें हैं वो आपको प्लानिंग करते समय वहाँ पे अरेंज करनी बहुत ही ज़रूरी होती है दोस्तों। और उसी हिसाब से आपको वहाँ पे अपनी साइड पे यानी घर पे काम करना होता है। ओके, और जो भी आपका काम है, जो भी कॉन्ट्रैक्टर है, वो चुनते समय आपको वहाँ पे ध्यान देना ज़रूरी है। वो किस तरह का काम करते हैं, उनका क्वालिटी क्या है काम का, या कम रेट में करते हैं लेकिन उसका काम अच्छा है क्या नहीं है, वो आपको वहाँ पे चेक करना है। और उसी हिसाब से आपको अपने घर का जो काम है वो कॉन्ट्रैक्टर को देना है। ओके दोस्तों, ये सभी चीज़ें दोस्तों आपको याद रखनी है जब भी आप अपने घर का काम शुरू करते हो। दोस्तों इसी तरह के सिविल रिलेटेड वीडियोज़ मैं आपके लिए लाता रहता हूँ। जब भी आप अपने घर का कोई भी काम करते हो या आप सिविल इंजीनियर हो तो ये जो चैनल है वो आपके लिए बहुत ही फायदेमंद रहने वाला है। इसी तरह के वीडियोज़ देखने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और इसी के साथ ही बेल आइकॉन भी ज़रूर दबा दीजिएगा। दोस्तों चलिए आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। धन्यवाद दोस्तों।